Hello everyone, welcome to my channel. मैंने पिछले वीडियो में गले के फंदे कैसे लगाते हैं वो बताया था। अब इनको कैसे बुनना है आज मैं वो बताऊंगी। ये कुंडे तीन सिलाइयों के ऊपर है। चौथी सिलाई से इनको बनाना है यानी बुनना है। तो पहला कुंडा इसको सीधा बुन लिया, एक उल्टा और एक सीधा बुनना है। दूसरा कुंडा इसको उल्टा बुन लिया, एक सीधा और एक उल्टा। ये स्वेटर की फ्रंट साइड की दूसरी सिलाई चली हुई है। अब मेन पॉइंट ये है, जो एक बीच वाला कुंडा जिसको लॉक लगाया के रखा हुआ था, अब इस कुंडे को कैसे बनाना है। तो इस कुंडे को हमने एक जो इस इधर वाला कुंडा है इसको भी इसको नीचे कर लेना और इस कुंडे को हमने ऊपर रखना है। और एक जो आगे वाली सिलाई का कुंडा है उसको भी ऐसे ले लेना है, ऐसे। अब ये तीन कुंडे हो गए। जो बीच वाला कुंडा था उसको सबसे ऊपर रख दिया है। अब इन तीनों को बुन लेना है ऐसे। सिलाई के ऊपर अब तीनों को ले लेना है और इनको ऐसे बुन लेना है ऐसे। जो बीच में एक कुंडा रखा हुआ था उसको ऊपर ही रखना है और इसके आसपास से दो कुंडे मिला के तीनों से एक कुंडा निकाल लेना है ऐसे। अब ये सिलाई ख़त्म हो गई है। अभी तीसरी सिलाई स्टार्ट हो गई है। ये कुंडा बीच वाला, ये वाला कुंडा है। तो अब इसके साथ में जो कुंडा हमने एक सीधा कुंडा बुना है, एक उल्टा भी है, लेकिन जो साथ वाला ये सीधा है तो आगे वाले को भी सीधा ही रखना है। अब इस सिलाई को यहीं पर छोड़ देना है और अगली सिलाई से इसको बनाना है ऐसे, एक सीधा एक उल्टा।
ये सभी कुंडे ऐसे ही बनते रहेंगे, एक सीधा, एक उल्टा। एक ना ये जो बी शेप में आगे वाला गला है, इसके दोनों तरफ़ को एक जैसे कुंडे होने चाहिए, यानी बराबर कुंडे होने चाहिए। जितने एक तरफ़ को हैं, उतनी ही दूसरी तरफ़ को होने चाहिए। सीधा, उल्टा, आप कोई और बॉर्डर भी बना सकते हैं। सीधा कुंडा, ये उल्टा कुंडा। अब हम फिर से जो बी शेप में बीच वाला कुंडा है, उसके पास पहुँच गए हैं। तो उसको, उस कुंडे को कैसे अब ऊपर रखना है? तो वो ये वाला कुंडा है। अब इसको और इसके साथ वाले कुंडे को उन दोनों को सिलाई के ऊपर लेकर और एक कुंडा जो आगे वाला कुंडा है, इसी कुंडे के साथ जो एक आगे वाला कुंडा है, इसको भी ऐसे सिलाई के ऊपर ले लेना है तीनों को। लेकिन जो बीच वाला कुंडा है उसको ऊपर ही रखना है। फिर मेन पॉइंट इस गले का यही है कि बीच वाले कुंडे की चेन कैसे बनाएँ। अब इन तीनों को इकट्ठा लेकर इनको तीनों को बुन लेना है और एक कुंडा निकाल लेना है। अब ये जो बीच वाला कुंडा है इसको ऊपर रखना है। तो इसके पीछे वाला कुंडा और एक आगे वाला कुंडा ऐसे ले लेना है तीनों सिलाई के ऊपर और इनको बुन देना, तीनों से एक कुंडा निकाल देना है। ये जो बीच वाला एक कुंडा होता है चेन वाला, वो अब बन रहा है और इसके आसपास से जो दो कुंडे हैं वो गट रहे हैं। अब आगे आगे दूसरी सिलाई लगाएँगे। ये कुंडा उल्टा है, इसको उल्टा बनाना है। आगे वाला ये सीधा है, इसको सीधा बुनना है। अब।